नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले IPL 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है लखनऊ वर्सेस चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग टीम के बारे में। अगर आप फैंटेसी क्रिकेट खेल रहे हो तो अगर आप ग्रैंड लीग में खेल रहे हो तो किस तरह से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो, कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्या मोइन अली इस मैच में खेलने वाले, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो मिलने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। जल्दी से जाइए, जल्दी से हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम हमारा मनी गुरुजी के नाम से, लेकिन आपको सर्च करने पर टेलीग्राम नहीं मिलेगा। जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं, दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, पहले हम बात कर लेते हैं मैच डिटेल के बारे में। तो लखनऊ और चेन्नई के बीच में मैच खेला जाएगा 31 मार्च को शाम को साढ़े सात बजे से ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर ये खेला जाएगा। अगर पिच रिपोर्ट की बात करूँ, शॉर्ट में कहूँ तो ये जो पिच है वो पूरी तरह से बल्लेबाजी के अनुकूल है। मैं मान के चल सकता हूँ 170 के करीब स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अब फ्रेंड्स बाकी जो चीज़ें हैं, जैसे कि स्पेशल फैक्ट की मैं बात करूँ या स्कोरिंग पैटर्न की मैं बात करूँ, या फिर आप देखोगे कुछ स्पेशल फैक्ट मैंने यहाँ पर बताए, ये सब मैंने जो मेरा हमारा जो ऑफिशियल चैनल है मनी गुरुजी नाम से, वहां पर मैंने आपको बता दिया। यहां पर हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग प्लेयर के बारे में, ग्रैंड लीग टीम के बारे में। तो सबसे पहले जानना बहुत जरूरी है कि कौन सी प्लेइंग इलेवन उतर सकती है। सबसे पहले आप देखोगे लखनऊ की टीम से केएल राहुल है, क्विंटन डिकॉक है, इवेन लुइस है, मनीष पांडे है, दीपक हुड्डा है, फिर आप देखोगे आयुष बडोनी, कुणाल पांड्या। तो सम नंबर सात पर इनकी, इनकी बल्लेबाजी हमें नजर आती है। फिर आप देखोगे दुष्मंता चमीरा के साथ मोहसिन खान है या फिर अंकित राजपूत, दोनों में से कोई एक खेल सकता है, रवि बिश्नोई और आवेश खान। तो जितनी अच्छी इनकी बल्लेबाजी नजर आती है उतनी ही अच्छी इनकी गेंदबाजी भी नजर आती है। फिर आप देखोगे यहाँ से चेन्नई सुपर किंग की टीम से, तो चेन्नई की टीम से भी आप देखोगे ऋतुराज गायकवाड़ है, डियोन कनवे है, मोइन अली, रॉबिन उथप्पा, अंबाती रायडू, फिर आप देखोगे रविंद्र जडेजा, एम एस धोनी, शिवम दुबे। तो बल्लेबाजी बहुत ज़्यादा इनकी डीप तक है। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ तक कि ड्वाइन ब्रावो भी बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं। साथ साथ गेंदबाजी की बात करूँ तो आप इस टीम के गेंदबाज देख लीजिए, मोइन अली अगर इस मैच में खेलते तो मोइन अली, फिर रविंद्र जडेजा, फिर आप देखोगे यहाँ से शिवम दुबे भी गेंदबाजी कर लेते हैं, ड्वाइन ब्रावो भी गेंदबाजी कर लेते हैं, तुषार पांडे तो है ही और एडम मिलने भी है। तो गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों ही टीमों की बहुत ही कमाल की नजर आ रही है। तो कड़ी कड़ा मुकाबला हमें देखने को मिल सकता है। फिर से याद दिला दूं, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो फॉलो कर लेना। टेलीग्राम पर रोजाना एक लाख रुपए से ज्यादा के गिव अवे चल रहे हैं, तो फ्री में खेलकर भी आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। तो देख लेते हैं टीम के कॉम्बिनेशन। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आप जो ये ऐप का इंटरफेस देख रहे हो, जो आप ये देख रहे हो ऐप, वो है फैन टू प्ले ऐप। अगर आपने अभी तक फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। सबसे पहले आप जाकर फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड कीजिए, बहुत अच्छा ऐप है।
इसकी खासियत ये है कि जैसा कि यहाँ पर रोजाना चल रहे हैं hundred percent bonus usable contest और साथ ही साथ यहाँ पर चल रहे हैं रोजाना फ्री गिव अवे। तो आप यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बोनस से भी खेल सकते हो, रोजाना जो गिव अवे चल रहे हैं वहाँ उससे भी खेल सकते हो, मतलब फ्री में खेलने को आपको बहुत अच्छा मिल रहा है। साथ ही साथ आप कॉन्टेस्ट की बात कर रहा हूँ तो आपको बता दूँ कि इनके जो लीडर बोर्ड चल रहा है, लीडर बोर्ड में भी दस परसेंट से पच्चीस परसेंट तक आप वहाँ पर बोनस भी यूज़ कर सकते हो। मतलब कहीं ना कहीं बहुत कम इन्वेस्ट करके आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। तो फैन टू प्ले ऐप की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो फ्रेंड टीम कॉम्बिनेशन देखने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं कौन से प्लेयर अवेलेबल है कौन से नहीं, ताकि आपको कॉम्बिनेशन बनाने में दिक्कत ना आए। तो आप देखोगे KL Rahul, Quinton de Kock as a opener खेलते हुए नजर आ सकते हैं। एम एस धोनी का बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा कंफ्यूजन भरा रहता है क्योंकि ये नंबर पाँच छः सात तक ये बल्लेबाजी करने आते हैं। फिर हम देखेंगे यहाँ से बल्लेबाजी सेक्शन की, तो मनीष पांडे को मैंने लिया है, इवन लुइस को मैंने लिया। अब फ्रेंड्स आप देखोगे यहाँ पर फैन टू प्ले ऐप में आप दो बल्लेबाज से छह बल्लेबाज लेकर चल सकते हो। अब फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप ड्रीम के ऐप पर खेल रहे हो, जहाँ पर क्रेडिट का आपको पता ही वहाँ पर क्रेडिट की दिक्कत आती रहती है, लेकिन आप ड्रीम ऐप पर खेल रहे हो या किसी दूसरे ऐप पर आप खेल रहे हो तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ऑलराउंडर प्लेयर दे रखा है वहाँ पर आपको दे रखा है वो बल्लेबाज में, तो ज़्यादा कन्फ्यूजन था ना, मैं आपको आगे बता दूंगा। आपको जो यहाँ पर मैं टीम बताने वाला हूँ वो मोस्टली ऐप में आपकी काम आ जाएगी, तो ज़्यादा आप सोचना मत। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में मैंने लिया था केएल राहुल और क्विंटन डिकॉक को, बल्लेबाजी में मनीष पांडे और इवन लुइस को। फिर ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें रविंद्र जडेजा, मोइन अली, कृणाल पांड्या को। अब दीपक हुड्डा दूसरे ऐप में बल्लेबाजी सेक्शन में दे रखे हैं, तो आप वहां पर बल्लेबाजी सेक्शन में लेकर चल सकते हो, जहां पर तीन बल्लेबाज मिनिमम मांगे जाते हैं। फिर हम देखेंगे यहाँ से, और फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पर मैं खासियत आपको बता दूं, दीपक हुड्डा और कृणाल पंड्या की दोनों के बल्लेबाजी आने के चांसेस हाई रहते हैं, साथ ही साथ दोनों गेंदबाजी भी करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये आपको पॉइंट देकर जाते हैं। तो ग्रैंड लीग में ये दोनों पिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ग्रैंड लीग में दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। फिर हम बात करें यहाँ से नीचे के ऑप्शन की, तो आयुष बडोनी ने लास्ट में बल्लेबाजी बहुत अच्छी की थी, लेकिन फ्रेंड्स बल्लेबाजी आने के चांसेस इनके थोड़े से कम रहते हैं क्योंकि टॉप ऑर्डर इनका बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो ये देखोगे कृणाल पंड्या, दीपक हुड्डा, मोइन अली और रविंद्र जडेजा को मैंने लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स फिर से बता दूं, ये जो हम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं वो ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, स्मॉल लीग का नहीं बना रहे। स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन मैंने ऑलरेडी Money Guruji ऑफिस हमारा जो चैनल है उस पर हमने दे दिया है। तो यहाँ पर मैंने रवि बिश्नोई को लिया है, एडम मिलने को लिया और मैंने लिया है ड्वाइन ब्रावो को, क्योंकि रवि बिश्नोई को लोग अवॉइड कर रहे हैं, एडम मिलने को लोग अवॉइड कर रहे हैं, लेकिन दोनों ही कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है, इस बात को भी मैं आपको बता दूं। फिर आप चेंज करना चाहे तो आवेश खान अच्छा ऑप्शन है, दुष्मंता चमीरा अच्छा ऑप्शन है, इनमें से भी आप लेकर चल सकते हैं। तो चलिए टीम का कॉम्बिनेशन हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ पर मैं ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन आपको बताने वाला हूँ। ये interface fan to play app का है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं। तो आप देखो क्विंटन डिकॉक केएल राहुल और यहाँ पर इवेन लुइस तीनों, यहाँ पर मनीष पांडे, चारों के चारों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज मैंने यहाँ पर लिए। अगर ये चारों में से कोई आउट होता है तो फिर कुणाल पंड्या और दीपक हुड्डा तो है ही, अगर ये आउट नहीं भी होते तो ये गेंदबाजी से कहीं ना कहीं पॉइंट देते। तो बहुत अच्छी टीम नजर आ रही है यहाँ पर आपको लखनऊ की। फिर हम सीएसके की बात करें तो मोइन अली हाई चांस इस मैच में खेल सकते, खेलेंगे तो टॉप ऑर्डर बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी करते हैं। रविंद्र जडेजा भी या तो बल्लेबाजी से पॉइंट देते हैं या गेंदबाजी से, तो यहाँ तक मेरी टीम मुझे परफेक्ट नजर आती है। फिर आप देखोगे ड्वाइन ब्रावो विकेट टेकिंग गेंदबाज, एडम मिलने विकेट टेकिंग गेंदबाज, हालांकि लास्ट मैच में इन्हें विकेट नहीं मिले थे तो लोगों ने इन्हें अवॉइड किया और रवि बिश्नोई को भी काफी लोग अवॉइड कर कर चल रहे हैं। दोनों के दोनों दिग्गज गेंदबाज है, इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। तो एक कॉम्बिनेशन मेरा ये बन जाएगा, इसमें आप कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हो, जैसे कि मोइन अली को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, रविंद्र जडेजा को भी है, और ग्रैंड लीग में इन दोनों को तो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना ही है, क्योंकि लोग इन्हें अवॉइड करते हैं लेकिन दोनों कहीं ना कहीं पॉइंट देकर जाते हैं। फिर हम बात करें सेकंड कॉम्बिनेशन की, तो भैया सेकंड कॉम्बिनेशन आप देख लीजिए। सेकंड कॉम्बिनेशन में बल्लेबाजी मैंने सेम रखी है, यहाँ पर KL Rahul, Quinton de Kock, Evin Lewis और मनीष पांडे। यहाँ पर मैंने चेंज किया है, मैंने कन्वे और रॉबिन उथप्पा को लिया है। यहाँ पर मोइन अली, रविंद्र जडेजा और ड्वाइन ब्रावो, ये तीन प्लेयर तो मेरे फिक्स रहेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं ये तीनों पूरे तीनों प्लेयर पॉइंट देकर जाते हैं। फिर दुष्मंता चमीरा और रवि बिश्नोई मेरी टीम में यहाँ पर आ जाते, तो एक परफेक्ट टीम मुझे नजर आती है। जैसा कि कन्वे लास्ट में जल्दी आउट हो गए थे लेकिन बड़ा प्लेयर है कन्वे, और रॉबिन उथप्पा भी थोड़े बहुत पॉइंट तो देकर जाते ही है, हालांकि अगर चल गए चल गए तो बड़ी पारी में तब्दील कर सकते हैं। तीसरे कॉम्बिनेशन की हम बात कर लेते हैं। तीसरा जो हमारा कॉम्बिनेशन बनेगा उसमें मैंने क्या किया है, उसमें मैंने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया है। क्विंटन डिकॉक की जगह मैंने किसको लिया वो मैं आगे बताने वाला हूँ। फिर यहाँ पर आप देखो ऋतुराज गायकवाड़ मेरी टीम में आ जाते हैं, बाकी इवेन लुइस, रॉबिन उथप्पा तो है ही, मोइन अली, रविंद्र जडेजा, ड्वाइन ब्रावो मेरे फिक्स रहेंगे। फिर दुष्मंता चमीरा, आवेश खान, कुणाल पंड्या, यहाँ तक मेरी टीम परफेक्ट नजर आती है। यहाँ पर आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो, जैसे कि एडम मिलने की जगह रवि बिश्नोई को ले लिया, या इनकी जगह अंबाती रायडू को आपने ले लिया, या इनकी जगह दीपक हुड्डा को आपने ले लिया। तो इस तरीके से यहाँ पर आप ग्रैंड लीग में कॉम्बिनेशन बना सकते हो। बाकी एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन हमें नजर आता है। फिर हम बात करें यहाँ से एक और कॉम्बिनेशन के बारे में, तो फोर्थ जो मेरा कॉम्बिनेशन है थोड़ा सा हटके कॉम्बिनेशन है। इसमें आप देखोगे दुष्मंता चमीरा, आवेश खान, रवि बिश्नोई और कुणाल पंड्या, चारों के चारों दिग्गज गेंदबाज। क्यों लिया? अगर पहले चेन्नई की बल्लेबाजी आती और ये तीनों बड़ी पारी में स्कोर तब्दील कर देते हैं, मान के चलिए 200 के करीब अगर इन्होंने स्कोर बना दिया तो जाहिर सी बात है इन्हें विकेट मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे। अगर इन्हें विकेट मिलेंगे तो जाहिर सी बात है मोइन अली और रविंद्र जडेजा बॉलिंग भी करते हैं तो पॉइंट तो देकर जाएंगे, वरना बल्लेबाजी आएगी तो बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट करेंगे। वहीं पर अंबाती रायडू और रॉबिन उथप्पा दोनों ही मेन बल्लेबाजों को मैंने अपनी टीम में जगह दी है। तो इस तरीके से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। यहाँ पर यशस्वी जायसवाल वगैरह को ले सकते हो, तो यहाँ पर आप एक दो चेंजेस कर सकते हो। बाकी ये कॉम्बिनेशन मुझे परफेक्ट नजर आता है। फ्रेंड्स, टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टेलीग्राम पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। रोजाना एक लाख रुपए से ज़्यादा के गिव अवे चल रहे हैं, लेकिन ध्यान ये रखना टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से वो सर्च करने पर नहीं मिलेगा आपको। जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको मैं टेलीग्राम पर मिलेगा, टेलीग्राम मिलेगा। और ध्यान रखना फैन टू प्ले ऐप को भी आप डाउनलोड करके देखिए, बहुत अच्छा ऐप है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। Thank you very much.